गोदरेज कंपनी का ग्रासिया एक नया प्रोडक्ट है और नया प्रोडक्ट होने के साथ साथ ये नए ग्रुप से बिलोंग करता है, जिसके कारण क्या होता है, कीटकों के अंदर इसके प्रति बिल्कुल भी कुछ भी प्रतिकार शक्ति नहीं है और बहुत ही आसानी से ग्रासिया के ज़रिए कीटक कंट्रोल में आ रही है और इसके लिए इसीलिए इस प्रोडक्ट का ज़्यादा नाम भी मार्केट में अभी हो रहा है। तो बहुत सारे किसानों ने comment किया कि भाई ग्रासिया के ऊपर एक बहुत ही शानदार और डिटेल जानकारी वाला वीडियो बनना चाहिए और उसी के साथ साथ भाई नया नया प्रोडक्ट होता है तब वो अच्छे से रिजल्ट देता है, लेकिन कोई भी प्रोडक्ट हो, सिर्फ ग्रासिया नहीं हो, आ, कोई भी प्रोडक्ट हो, जैसे जैसे पुराना होता जाता है वैसे वैसे उसके रिजल्ट कम या फिर कुछ दिनों बाद ख़त्म हो जाते हैं। तो ये क्यों होता है और उस प्रोडक्ट का हमें इस्तेमाल कैसे करना है, ये भी जानकारी आज के इस वीडियो में मिलने वाली। मतलब आज के इस वीडियो में आपको ग्रासिया की कंटेंट से लेकर उसके कीमत और डोज तक ए टू जेड जानकारी मिलने वाली। और इसके लिए एक लाइक तो बनता है और ज़्यादा देर ना करते हुए मैं हूँ दिवराज और आप देख रहे हो निर्माता। चलिए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की। तो दोस्तों अभी हम जानते हैं कि ग्रासिया में कंटेंट क्या आता है। तो ग्रासिया गोदरेज कंपनी का तो है ही, लेकिन इसके साथ साथ निसान केमिकल, इन दोनों ने मिलकर ये प्रोडक्ट लॉन्च किया है। तो इसके अंदर आता है फ्लुक्सामेटामाइड 10% इसी फॉर्मुलेशन में। इसी का मतलब इमल्सिफाइबल कॉन्सेंट्रेट होता है। दोस्तों इसका अल्टरनेटिव यानी कि कोई और ब्रांड मार्केट में फिलहाल तो अवेलेबल नहीं। इसका कारण जो निसान केमिकल है उसके पास इस केमिकल का पेटेंट है। अब उसके उसी के हाथ में है कि भाई बाकी कंपनियों का इसको बनाने की इजाज़त दे या ना दे। पेटेंट होने के कारण फिलहाल तो मार्केट में इसके ब्रांड अवेलेबल नहीं है। तो दोस्तों अभी हम जानते हैं फ्लुक्सामेटामाइड के Mode Of Action के बारे में। तो फ्लुक्सामेटामाइड ब्रोफेनिलाइड ग्रुप का एक insecticide है। ब्रोफेनिलाइड एक 30 नंबर का एक ग्रुप है जो कि नया है और इसमें भी एक जो भी insecticide या फिर केमिकल की जो रेंज है अभी फ़िलहाल के लिए तो एक ही है। ये ब्रोफेनिलाइड का जो भी ग्रुप है इसके अंदर जो भी रेजिस्टेंस है कीटकों के अंदर वो बिल्कुल भी नहीं है और इसकी वजह से ही आपका फ्लुक्सामेटामाइड बहुत ही अच्छी तरीके से कीटकों के ऊपर काम करता है। फ्लुक्सामेटामाइड आपका ब्रॉड स्पेक्ट्रम वाला न्यू कॉन्टैक्ट insecticide है। ब्रॉड स्पेक्ट्रम यानी कि आपको पता है कि एक साथ कई कीटकों के ऊपर ये काम करता है और कॉन्टैक्ट insecticide यानी कि ये स्पर्शजन्य तरीके से आपके फसल के अंदर कीटकों के ऊपर काम करता है। ये क्या करता है कि ये कीटकों के नर्वस सिस्टम को डैमेज कर कीटकों को बहुत ही अच्छी तरीके से मार देता है। इसमें नॉकडाउन एक्शन है। नॉकडाउन एक्शन यानी कि एक स्प्रेइंग करते ही कीटकों के संपर्क में आते ही ये कीटकों को कुछ ही समय में एक मारने की क्षमता रखता है, इसलिए इसे नॉकडाउन एक्शन भी कहते हैं। इसमें लार्वासाइडल एक्शन भी है। लार्वासाइडल यानी कि इल्लियों को भी मारने की क्षमता रखता है। इसमें थ्रिपिसाइड एक्शन भी है। थ्रिपिसाइड यानी कि थ्रिप्स को मारने की क्षमता रखता है और इसमें मिटीसाइड एक्शन भी है। मिटीसाइड यानी कि ये माइट्स को भी कंट्रोल करने की क्षमता रखता है।
तो दोस्तों, गोदरेज कंपनी का ग्रासिया जिन जिन कीटकों के ऊपर काम करता है उनकी इमेजेस आप अभी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो। ये हॉपर्स के ऊपर काम करता है, हॉपर्स की इमेज आप अभी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो। ये थ्रिप्स के ऊपर भी काम करता है, थ्रिप्स की भी इमेज आप अभी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो। ये लार्वा यानी कि इल्लियो के ऊपर भी काम करता है, तो इल्लियो की भी इमेज आप अभी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो। और हाँ भाई, ये माइट्स के ऊपर भी एक काम करता है, तो माइट्स की भी इमेज आप अभी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो। तो इतने कीटकों के ऊपर कंपनी ने क्लेम किया है कि भाई इतने कीटकों के ऊपर तो ये सौ प्रतिशत काम करता ही करता है। तो अभी हम जान लेते हैं कि ग्रासिया को किस स्टेज में, किस अवस्था में डालना चाहिए और किस कॉम्बिनेशन में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अवस्था की बात करें, स्टेज की बात करें, तो आप गोदरेज कंपनी के ग्रासिया का इस्तेमाल किसी भी स्टेज में बेझिझक इस्तेमाल कर सकते हो। और रही बात इसके कॉम्बिनेशन की, तो जो भी एसिडिक वाली जो दवाइयाँ होती है उसके साथ इसका कॉम्बिनेशन ना करें, इससे स्कॉर्चिंग आने की संभावना है। जैसे कि आपका कॉपर एसिडिक है तो कॉपर के साथ इसका कॉम्बिनेशन नहीं चलता है, सल्फर एसिडिक है तो सल्फर के साथ इसका कॉम्बिनेशन नहीं चलता है, फॉस्फोरिक एसिड आपका एसिडिक है तो उसके साथ भी ये कॉम्बिनेशन नहीं चलता है। तो आपको ये बात ध्यान में रखनी है। तो दोस्तों, गोदरेज कंपनी के ग्रासिया के इफेक्टिवनेस के बारे में बात करें तो ये पचानवे फीसदी तक प्रिवेंटिव में आपके कीटकों के ऊपर बहुत ही अच्छी तरीके से काम करता है। और अगर क्यूरेटिव यानी कि कीटकों का अटैक होने के बाद आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो नब्बे फीसदी तक आपको ये बहुत ही शानदार रिजल्ट आपके फसलों में दिखा देता है। दोस्तों, गोदरेज कंपनी का ग्रासिया आप किसी भी फसल में बेझिझक इस्तेमाल कर सकते हो। तो दोस्तों, अभी हम जानते हैं गोदरेज कंपनी के ग्रासिया के कीमत और डोज के बारे में। तो कीमत के बारे में जानने से पहले हम उसके डोज के बारे में जानते हैं। तो ग्रासिया आप 160 मिली प्रति एकड़ के हिसाब से आप छिड़काव के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। आप कैलकुलेट कर लीजिएगा कि आपको एक एकड़ में स्प्रेइंग के लिए कितना पानी लगता है और एक एकड़ में जितना पानी आपको स्प्रेइंग के लिए छिड़काव के लिए लगता है उसमें आप 160 एम एल ग्रासिया डालकर आप अपनी फसलों के ऊपर छिड़काव कर सकते हैं। और रही बात इसकी कीमत की, तो आपके नज़दीकी कृषि सेवा केंद्र में ग्रासिया की कीमत कितनी है ये जानने के लिए हमारा AnnaNirmata application आज ही डाउनलोड करें। उस एप्लीकेशन के अंदर आपके नज़दीकी दुकानदारों के रेट कार्ड आपको दिखने को मिलेंगे और दुकानदारों को भी फ़ायदा यह है कि भाई उनका रेट कार्ड सीधा किसानों तक पहुंचने के कारण भले वो किसान उसकी दुकान के ऊपर ही जाकर वो दवाई खरीदे, लेकिन उसका रेट कार्ड जगह जगह पे किसानों तक पहुंचने के कारण उसके दुकानों में भी ज़्यादा ग्राहक आ जाते हैं। और किसान भाइयों का तो फ़ायदा ही फ़ायदा ऐसा होता है कि भाई उसको घर बैठे दुकान में दवाई के क्या रेट है ये पता चलता है। तो एप्लीकेशन को डाउनलोड ज़रूर कीजिएगा। आपके भी कुछ सवाल होंगे मुझसे तो आप वहाँ पे मुझसे पूछ सकते हो। और रही बात इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो भाई लाइक का प्यार कम हो रहा है तो लाइक कर दो। जिन्होंने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब भी कर दो। और भाई ज़्यादा सपोर्ट करना चाहते हो तो भाई शेयर का भी बटन दबा दिया तो अच्छा हो जाएगा।
तो दोस्तों, आज की खास बात में गोदरेज कंपनी के ग्रासिया के बारे में ही हम बात करने वाले हैं। गोदरेज कंपनी का यह नया प्रोडक्ट है, नए ग्रुप से नया केमिकल लॉन्च हुआ है, तो ये सौ टका आपके कीटकों के ऊपर बहुत ही बढ़िया तरीके से काम करने ही वाला है। लेकिन अगर इसका भी अंधाधुंध अगर इस्तेमाल होने लगा तो वहाँ पे इसके अंदर मतलब इसके अंदर जो भी एक इफेक्टिवनेस है वो कम हो जाएगा। कैसे हो जाएगा तो इसको उदाहरण से हम समझते हैं। तो जैसे कि रेडोमिल आपको जानते हो, बहुत पुराना इंसेक्टी, बहुत पुराना फंजीसाइड था। फंगस के अंदर उसके उसके लिए कोई भी रेजिस्टेंस पहले डेवलप नहीं था, बहुत ही रेयरली उसका इस्तेमाल किया जाता था 90 में। तो वहाँ पे क्या हुआ, तो उसका रेयरली इस्तेमाल जगह पे ज़रूरत होने पर ही इस्तेमाल किया जाता है। तो वो बहुत पुराने ज़माने से आज तक वो चला आया था, लेकिन अभी अभी रेजिस्टेंस डेवलप हुआ तो वो इतना भी इफेक्टिव नहीं है आपका रेडोमिल। और उसके बाद आपको पता है सेक्टिन मार्केट में आया। सेक्टिन मार्केट में आते ही उसका अंधाधुंध इस्तेमाल होने लगा है, उसका इफेक्टिवनेस बिल्कुल ज़ीरो कर दिया किसान भाइयों ने। तो उसका इफेक्टिवनेस, सेक्टिन का इफेक्टिवनेस ज़ीरो होने का कारण, नया मॉलिक्यूल होने के कारण लोग प्रिवेंटिव में भी इस्तेमाल कर रहे हैं और कुछ ज़रूरत ना होने पर, कुछ क्लाइमेट ना होने पर भी उसका अंधाधुंध एक के बाद वो एक वही स्प्रे अगर रिपीट कर रहे हैं तो वहाँ पे फंगस के अंदर रेजिस्टेंस डेवलप हो जाता है। और एक बार रेजिस्टेंस डेवलप हो गया तो वो उस ग्रुप के कोई भी एक फंजीसाइड हो, केमिकल हो, उसके प्रति वो कीटक हो गया या फिर कुछ रोग हो गया, वो रिस्पॉन्स नहीं देता है। तो ऐसे ही अगर ग्रासिया के बारे में ना हो ऐसा आपको लगता है तो ज़रूरत होने पर ही ग्रासिया का इस्तेमाल कीजिए, तो ही आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको लंबे समय तक इस केमिकल के भी मिलते रहेंगे। वरना क्या होगा, कुछ भी समस्या आई आप सिर्फ गोदरेज कंपनी का ग्रासिया का ही इस्तेमाल करते रहोगे तो वहाँ पे आपको दिक्कत ऐसी ही आने वाली है। तो आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक का बटन दबाया नहीं होगा तो दबा दो। और भाई गोदरेज कंपनी के डबल के बारे में ज़्यादा जानकारी जानना चाहते हो तो इस वाले वीडियो के ऊपर क्लिक करके वो वाली जानकारी पा सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।